हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है S.K TECHENICIAL CLASSES में। तो चलिए दोस्तों, आज बात करने वाले Earthing और Earthing के जो है सभी प्रकार के प्रश्न को देखते हुए आगे बढ़ेंगे। तो आप लोग वीडियो में इन तक जरूर बने रहिएगा, आप लोगों के लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। चाहे आप लोग कोई भी टेक्निकल गवर्नमेंट एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPPCL TG2 का तैयारी कर रहे हैं, चाहे बीआरसी का तैयारी कर रहे हैं, एनपीसीआईएल का तैयारी कर रहे हैं या सीपीआरआई का तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि सीपीआरआई का भी एग्जाम है दोस्तों, यानी कि 31 जुलाई को, तो उसके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, इसी पैटर्न पे क्वेश्चन आने वाला है। तो चलिए आज का सबसे पहला प्रश्न से स्टार्ट करते हैं। आज का सबसे पहला प्रश्न दिया हुआ है, प्लेट वियोजन के लिए पृथ्वी में गड्ढा डैश से कम नहीं होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, यानी कि तीन और चार मीटर के बीच होना चाहिए, ठीक है, तीन और चार मीटर के बीच होना चाहिए। अगर ऑप्शन में तीन मीटर भी है और चार मीटर भी है तो दोनों में से क्या यानी कि सबसे पहले टिक करेंगे। अगर दोनों दिया हुआ है तो सबसे पहले यानी कि तीन मीटर को टिक करेंगे। अगर तीन मीटर ऑप्शन में नहीं दिया है, अगर यहाँ पे जैसे ऑप्शन ए में दिया है तीन मीटर, तो यहाँ तो राइट आंसर ए हो जाएगा। लेकिन अगर तीन मीटर जो नहीं दिया रहा था, यहाँ पे अगर छः मीटर जो रहता दिया हुआ, तो यहाँ पे जो आंसर होने वाला था दोस्तों ऑप्शन यानी कि बी सही हो जाता। अकॉर्डिंग टू ऑप्शन के हिसाब से भी कुछ क्वेश्चन को देखना है और टिक करना है, ठीक है ना। तो आप लोग ये जानना जरूरी था कि अगर ऑप्शन में तीन मीटर नहीं है तो चार मीटर को फिर रेफर करेंगे, अगर तीन मीटर है तो उसको तीन यानी कि टिक करेंगे तब एक नंबर मिलेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, किसी जीआई भूयोजन प्लेट की माप है, किसका कह रहा है, यानी कि जीआई का कह रहा है। जीआई का फुल फॉर्म क्या होता है, तो गैल्वेनाइज्ड आयरन होता है, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। जीआई का फुल फॉर्म गैल्वेनाइज्ड आयरन होता है। अब रही यानी कि भू प्लेट जो होता है, यानी कि वो यानी कि उसका जो साइज होता है वो कितना होता है। तो देखिए इसमें दो प्रकार का प्लेट होता है, एक जीआई का होता है, एक कॉपर का होता है। क्या होता है भाई, एक कॉपर का होता है, एक जीआई का होता है। तो सबसे पहले यानी कि जीआई पे बात कर लेते हैं, तो लास्ट डाटा से पकड़ना है। लास्ट अगर डाटा याद रहेगा तो आप लोग वहां से भी पकड़ सकते हैं। तो लास्ट डाटा जो जीआई वाला में होता है वो छः दशमलव, ठीक है, तीन पाँच एम एम होता है। क्या होता है, छः दशमलव तीन पाँच एम एम होता है। और वही कॉपर का जो होता है दोस्तों तीन दशमलव एक आठ एम एम होता है। कितना, तीन दशमलव एक एक आठ जो है यानी कि एम एम होता है। तो इससे भी पहचान सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन यानी कि शुरू का जो डाटा होता है दोस्तों दोनों का सेम ही होता है। अगर सेंटीमीटर में है तो साठ सेंटीमीटर गुने साठ सेंटीमीटर होगा, ठीक है। अगर एम एम में है दिया हुआ तो छः सौ एम एम, ठीक है, छः सौ एम एम गुने छः सौ एम एम रहेगा, ये ध्यान रखिएगा। अगर एम एम में दिया हुआ है तो इस प्रकार से रहेगा दोनों का, लेकिन लास्ट वाला डाटा सिर्फ चेंज रहेगा, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा। यहाँ तो ए, किसका पूछ रहा है, यानी कि जीआई का पूछ रहा है। तो जीआई का जो होता है दोस्तों साठ सेंटीमीटर गुने साठ सेंटीमीटर छः दशमलव तीन पाँच एम एम होता है, जो कि ऑप्शन किस में दिया है, ऑप्शन ए में जो दिया हुआ है दोस्तों कह रहा है तीस सेंटीमीटर गुने तीस सेंटीमीटर और गुने जो है एक दशमलव तीन एम एम, तो ये गलत दिया हुआ है। बी में तो दिया हुआ है साठ सेंटीमीटर, लेकिन साठ सेंटीमीटर भी दिया हुआ है, लेकिन यानी कि आठ दशमलव पाँच मीटर, तो इतना नहीं होता है, इससे कम होता है जीआई का, जो कि ऑप्शन बी में सॉरी सी में दिया है। राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका सी सही हो जाता है, ठीक है। अब चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। आज का अगला प्रश्न जो दिया हुआ है क्वेश्चंस में कह रहा है बी आई एस के अनुसार किसी भी संस्थापन में यानी कि अनुमत अधिकतम रिसाव विद्युत धारा पूर्ण भार विद्युत धारा का डैश होता है, ठीक है। बी आई एस है क्या दोस्तों? तो ये रूल है, ठीक है ना, रूल है, ठीक है, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड का ये रूल है। तो देखिए दोस्तों यानी कि इसका जो रिसाव सीमा है दोस्तों एक बट्टा यानी कि पाँच हज़ार है। कितना? एक बट्टा यानी कि पाँच हज़ार रखा गया है, ठीक है ना। ये जो रूल है यानी कि बी आई एस के अनुसार एक बट्टा पाँच हज़ार से अगर ज़्यादा लीकेज धारा है तो आपूर्तिकर्ता जो है अग्रिम चौबीस घंटा है ना, अग्रिम मात्र यानी कि चौबीस घंटा की, ठीक है, चौबीस घंटा के अंदर आपका जो कनेक्शन है यानी कि बिजली का वो काट सकता है, ठीक है ना। अगर इससे ज़्यादा रिसाव है एक बट्टा पाँच हज़ार से तो चौबीस घंटा के अंदर जो है आपका बिजली उसके पास काटने का अधिकार है। तो राइट आंसर जो होगा दोस्तों ऑप्शन ए में तो कह रहा है कि एक बटा पाँच सौ, तो पाँच सौ तो नहीं बोले हैं क्योंकि एक बटा पाँच हज़ार बोले हैं ना, एक बटा एक सौ होगा ना एक बटा पचास होगा। ये जो होगा दोस्तों एक बटा पाँच हज़ार होगा, जो कि ऑप्शन सी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है निम्न में से किसका भूयोजन की दृष्टि से महत्व है। तो देखिए दोस्तों यानी Earthing जो दिया जाता है, है ना, Earthing जो दिया जाता है तो मानव जीवन का तो रक्षा होता ही है, ठीक है ना, मानव का जो मानव जीवन का तो रक्षा होता ही है, साथ ही साथ यानी कि उपकरण को भी रक्षा यानी कि प्रदान करता है, ठीक है। यानी कि जितना भी उपकरण लगा होता है, ठीक है, चाहे मोटर हो, चाहे एमसीबी हो, चाहे जो भी हो, है ना, सबको जो है ये सुरक्षा प्रदान करता है। तो Earthing तो अत्यंत जरूरी है दोस्तों। तो ए में कहा रहा है यानी कि मानव जीवन और उपकरणों का बचाव, ठीक है, ऑप्शन बी भी पढ़ लेते हैं। बी में कह रहा है विद्युत प्रतिरोध उपकरणों का बचाव, सी में कह रहा है मापन उपकरणों का बचाव, डी में कह रहा है मात्र यांत्रिक उपकरणों का बचाव। तो राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन ए इसका यानी कि सटीक रहेगा, क्योंकि ए में जो दिया हुआ है मानव जीवन और उपकरणों का बचाव दिया है, ठीक है, इसीलिए राइट आंसर जो होगा ये इसका सही हो जाएगा। अब चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, किसी भू इलेक्ट्रोड से एक भवन की दूरी डैश से कम नहीं होना चाहिए। यानी कि भू इलेक्ट्रोड जो है दोस्तों, तो यानी कि कितना से यानी कि कम नहीं होना चाहिए। तो देखिए दोस्तों यानी कि ये जो है डेढ़ मीटर से कम नहीं होना चाहिए। कितना से भाई? डेढ़ मीटर से कम जो है उसका दूरी नहीं होना चाहिए। ऑप्शन किस में दिया है? तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है। किस में दिया हुआ है? ए में दिया है। राइट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही होने वाला है।
आज का अगला प्रश्न दिया है प्लेट वियोजन के लिए जीआई भूयोजन प्लेट का मान आकार डैश होता है। किसके लिए कह रहा है दोस्तों, यानी कि जीआई के लिए ही कह रहा है। और ये क्वेश्चन जो है इस क्वेश्चन का रिपीटेशन है, ठीक है। इससे पहले भी यानी कि शिफ्ट वन में पूछा हुआ है और ये भी इसमें भी पूछा हुआ है शिफ्ट टू में भी, तो ये ध्यान रखिएगा कुछ क्वेश्चंस का रिपीटेशन होता है एग्जाम में। तो देखिए यानी कि जीआई का है तो सबसे पहले बताए थे यानी कि लास्ट वाला वैल्यू से भी यानी कि चेक कर सकते हैं। और जीआई का जो होता है छः दशमलव तीन पाँच एम एम होता है, ठीक है। वहीं पे अगर कॉपर की अगर बात किया जाए तो इसका जो होता है तीन दशमलव एक आठ एम एम होता है। कितना, तीन दशमलव एक आठ एम एम होता है। ऑप्शन किसमें दिया हुआ है, चलिए ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ए में जो कह रहा है चालीस, तो चालीस वाला को पहले ही काट देंगे, तीस वाला को भी पहले काट देंगे और अस्सी वाला को भी पहले काट देंगे। तो लास्ट आंसर जो बच रहा है वो साठ वाला बच रहा है, ठीक है, क्योंकि इसका जो आकार होता है साठ सेंटीमीटर, ठीक है, साठ सेंटीमीटर गुने में यानी कि साठ सेंटीमीटर और छः दशमलव तीन पाँच एम एम होता है जी आई का, ठीक है ना। और वहीं पे अगर एम एम में देखा जाए इसको तो यानी कि छः सौ एम एम, ठीक है, छः सौ एम एम गुने यानी कि छः सौ एम एम, ठीक है, और गुने में यानी कि छः दशमलव यानी कि तीन पाँच हो जाएगा एम एम में, ठीक है ना। अगर एम एम में पूछता है क्वेश्चन घुमा करके तो इसको भी ध्यान रखता है रखना है, और सेंटीमीटर में अगर पूछ रहा है तो उसको भी ध्यान में रखना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है परीक्षण करते समय रख रखाव से पहले चालक के हिस्से के भूसंपर्कन के लिए डैश आवश्यक है, ठीक है, यानी कि भूसंपर्कन के लिए सबसे पहले क्या आवश्यक है तो दोस्तों, तो देखिए भूसंपर्कन अगर करते हैं यानी कि Earthing का जो प्रयोग किया जाता है तो ठीक है, अगर भूसंपर्कन किया जाता है तो वहाँ पे सबसे पहले यानी कि भूसंपर्कन स्विच अत्यंत जरूरी है। कौन सा स्विच, तो भूसंपर्कन स्विच जो है अत्यंत जरूरी है, ठीक है। ऑप्शन किसमें दिया है भूसंपर्कन स्विच, तो ऑप्शन ए में जो दिया है परिपथ वियोजक मात्रक, तो इसका तो जरूरी है नहीं ना, बूस का जरूरी है, ओनली फॉर जो है परि भूसंपर्कन स्विच का जरूरी है, जो कि ऑप्शन सी में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है आई नियम के अनुसार अगर भूसंपर्कन पट्टी जस्तेदार इस्पात पदार्थ की हो तो नट और बोल्ट डैश के होने चाहिए। अगर कोई देखिए आई नियम के अनुसार, ठीक है ना, आई जो इलेक्ट्रिसिटी का जो रूल है उसके अनुसार अगर भूसंपर्कन पट्टी, ठीक है, ये क्या है भूसंपर्कन पट्टी अगर इस्पात का है, ठीक है, समझिए ध्यान से, अगर ये इस्पात का है तो इसमें जो नट और बोल्ट जो लगा रहता है दोस्तों, ठीक है, नट जो लगा रहता है, ठीक है, और बोल्ट जो लगा रहता है वो किस पदार्थ का होना चाहिए, तो यानी कि जिस पदार्थ का प्लेट है उसी पदार्थ का जो है नट और बोल्ट भी होना चाहिए। तो जस्ती ही पदार्थ यानी कि जस्ती ही इस्पात का नट भी होना चाहिए और बोल्ट भी होना चाहिए, ठीक है। तो राइट आंसर किसमें दिया है जस्ती इस्पात, तो ऑप्शन ए में दिया है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है ना।
जबकि बी में जो दिया है एल्युमिनियम, तो एल्युमिनियम का नहीं होता है, ना तांबा का होगा, ना पीवीसी का होता है। पीवीसी का तो कभी होने वाला है नहीं, क्योंकि इंसुलेटर पदार्थ है, इससे होकर धारा प्रवाहित नहीं होता है, ठीक है। अब चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है सभी डैश के लिए डबल Earthing जरूरी है, ठीक है। यानी कि किसके लिए दोस्तों, यानी कि डबल Earthing जो है, है ना, किसके लिए यानी कि डबल Earthing जो है, यानी कि डबल Earthing जरूरी है। तो देखिए दोस्तों, यानी कि मोटर जो है ना, मोटर जितना हो, चाहे थ्री फेज मोटर हो, है ना, जो इंडस्ट्री में प्रयोग किया जाता है सभी में यानी कि डबल Earthing रहता ही है, ठीक है ना। यानी कि डबल Earthing जो है, यानी कि डबल Earthing यानी कि रहता ही है। अगर डबल Earthing से नहीं चलाएंगे तो यानी कि क्षतियाँ ज़्यादा होगा। तो राइट आंसर किस में दिया है मोटर, तो ऑप्शन ए में दिया है मोटर। करेक्ट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा। जबकि बी में जो दिया है स्विच दिया हुआ है, तो स्विच तो कभी होगा नहीं, ना एसो सीरीज होगा, ना एमसीबी होगा, ठीक है। चलिए एमसीबी पे भी नज़र डाल लेते हैं। एमसीबी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो मिनिएचर सर्किट ब्रेकर होता है, मिनिएचर यानी कि सर्किट ब्रेकर होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए आज का अगला प्रश्न दिया हुआ है, क्वेश्चंस में कह रहा है, क्वेश्चंस में दिया है निम्नलिखित दैनिक उपयोग के उपकरणों में से किसे भूसंपर्कन की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। ऐसा कौन सा पदार्थ है जिसका यानी कि भूसंपर्कन दोस्तों, है ना, भूसंपर्कन जो है यानी कि उसके लिए यानी कि जरूरी नहीं है, भूसंपर्कन यानी कि जरूरी नहीं है, ठीक है। तो या तो वो जो है यानी कि या, या वो तो इंसुलेटर पदार्थ होगा, है ना, इंसुलेटर पदार्थ होगा या इंसुलेटिंग पदार्थ होगा, जिससे होकर यानी कि धारा का यानी कि बहना संभव नहीं है, ठीक है, धारा का बहना संभव नहीं है, तो उस वहाँ पे Earthing अगर नहीं भी प्रयोग किया जाएगा तो चलेगा। तो ऑप्शन पढ़ लेते हैं। ये में तो क्या कर रहा है, automatic electric water heater water, तो इसमें तो होता है भाई प्लास्टिक बॉडी वाले फैन रेगुलेटर, तो प्लास्टिक का है तो ये तो इंसुलेटर पदार्थ है, तो इसमें तो Earthing का कोई ज़रूरत है नहीं। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा, क्योंकि नहीं वाला इसमें पूछ रहा है, यहाँ पे देखिए नहीं दिया हुआ है, तो नहीं वाला ही ऑप्शन भी ढूंढना है और ऑप्शन मिल भी गया, बी में दिया है, लेकिन सी में दिया है गीजर, तो इसमें Earthing जरूरी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कह रहा है कि इनमें से क्या एलटी फीडर पिलर की Earthing में प्रयोग किया जाता है, किसमें दोस्तों, यानी कि एलटी, ठीक है ना, जो फीडर होता है दोस्तों, ठीक है, जो फीडर होता है उसमें हम किसका प्रयोग करते हैं, तो एलटी फीडर पिलर में जो Earthing में जो प्रयोग किया जाता है दोस्तों वो जीआई स्ट्रिप का प्रयोग करता है। किसका, जीआई स्ट्रिप का प्रयोग करता है। ऑप्शन किस में दिया है जीआई स्ट्रिप, तो ऑप्शन ए में तो कह रहा है एमएस चैनल, तो एमएस चैनल का प्रयोग नहीं होता है ना, जीआई पाइप का प्रयोग होता है ना, एमएस प्लेट का प्रयोग होता है, ओनली फॉर जीआई स्ट्रिप का प्रयोग होता है, जो कि ऑप्शन डी में दिया हुआ है। करेक्ट आंसर की बात किया जाए तो ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा। क्या सही होने वाला है भाई, ऑप्शन इसका डी सही होने वाला है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
आज का अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चंस में कह रहा है बिजली के उपकरणों की धातु की केसिंग को निम्नलिखित को संदेश सुनिश्चित करने के लिए भूसंपर्कन भूसंपर्कित किया जाता है, ठीक है ना। ए में क्या कह रहा है प्रचारण की सुरक्षा, बी में कह रहा है उपकरणों की सुरक्षा, सी में कह रहा है इंस्टॉलेशन की सुरक्षा, डी में कह रहा है इनमें से कोई नहीं। तो देखिए दोस्तों यानी कि बिजली के जो उपकरण होता है जो धातु की यानी कि केसिंग को यानी कि निम्नलिखित को संदेश सुनिश्चित करने के लिए भूसंपर्कित किया जाता है। तो यानी कि उपकरण जो होता है उसके सुरक्षा के लिए हम भूसंपर्कन उपयोग करते हैं। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका बी सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, प्लेट Earthing में प्लेट निम्नलिखित की बनाई जाती है। किसमें कह रहा है भाई, यानी कि प्लेट Earthing में, है ना, प्लेट Earthing में। और प्लेट Earthing में दोस्तों, प्लेट Earthing में दोस्तों जो प्लेट बनाया जाता है तो एक यानी कि लोहा का होता है, यानी कि गैल्वेनाइज्ड आयरन का होता है, और एक जो होता है दोस्तों यानी कि कॉपर का होता है, ठीक है ना, इसको भी ध्यान में रखिएगा। तो ऑप्शन ए में कह रहा है केवल कॉपर, तो केवल केवल नहीं भाई, अगर कॉपर है तो कॉपर का भी प्रयोग करते हैं और जस्ता इस्पात का भी प्रयोग करते हैं, लेकिन एल्युमिनियम का प्रयोग नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन दोनों जो दिया है जी में दिया है, क्योंकि यहाँ पे जी आई भी दिया हुआ है और कॉपर भी दिया है। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन इसका डी सही हो जाएगा, क्योंकि डी में जो दिया हुआ है दोनों डाटा दिया हुआ है, जी आई भी और कॉपर भी, ठीक है। चलिए आज का अगला प्रश्न दिया है, क्वेश्चंस में कह रहा है पाइप Earthing में पाइप का तनुकृत व्यास है, ठीक है, किसमें कह रहा है, यानी कि पाइप Earthing में कह रहा है ना, पाइप, ठीक है, Earthing में कह रहा है। और पाइप Earthing में दोस्तों यानी कि इसका जो व्यास होता है चालीस, ठीक है, से लेकर के अड़तीस एम एम के बीच होता है। कितना, चालीस से लेकर के अड़तीस एम एम के बीच होता है। तो चालीस तो नहीं दिया हुआ है कोई भी ऑप्शन में, इसमें तीस है, पचास है, पैंतालीस है, तो अड़तीस एम एम दिया हुआ है, ठीक है ना। सी में राइट आंसर जो होगा इसका सी सही हो जाएगा। अगर चालीस एम एम नहीं दिया रहता तो वहाँ पे आंसर या आपको यानी कि चालीस एम एम सॉरी अड़तीस एम एम नहीं दिया रहता तो चालीस एम एम ऑप्शन में रहता, तो इसको टिक कर लेते वहाँ पे एक नंबर मिल जाता, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का दिया हुआ है, क्वेश्चन में कहा रहा है कि इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए बिजली की सप्लाई होनी चाहिए। किसके लिए कह रहा है भाई, तो इलेक्ट्रो है ना, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए कह रहा है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग, ठीक है। और इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए यानी कि बिजली का जो सप्लाई होता है दोस्तों वो डीसी होता है, ठीक है। डीसी का मतलब क्या है, यानी कि डायरेक्ट करंट, ठीक है, डीसी का मतलब डायरेक्ट करंट। तो ऑप्शन किस में दिया है डायरेक्ट करंट, तो सॉरी डीसी वोल्टेज, तो ऑप्शन ए में दिया है। तो राइट आंसर जो होने वाला है ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आज का दिया हुआ है, है ना, क्वेश्चंस में कह रहा है भू संपर्कन निम्नलिखित की सुरक्षा के लिए आवश्यक है। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले यानी कि मानव की सुरक्षा के लिए, उसके साथ साथ जो यंत्र लगा रहता है, जो डिवाइसेस।